बार-बार हो रहे हैं बिमार तो जाने कैसे रखें खुद को हेल्दी भागदोड बरी जिंदगी, काम का प्रेशर और बढ़ता परदूशिंग कई बिमारियों का कारण बनता जा रहा है ऐसे में यदि आप फिट एंड फाइन हैं तो ये किसी वरदान से कम ने कुछ लोग अंदर से पूरी तरह फिट नहीं होते लेकिन उन्हें लगता है कि वे पूरी तरह स्वस्थ है यदि आपको भी ऐसा ही लगता है तो इन साथ संकेतों से आप अपनी फिटनेस का पता लगा सकते हैं अच्छी नीद शरीर कितना फिट है इसका अंदाजा हम नीद से लगा सकते हैं हेल्थ एक्सपर्ट की माने तो ऐसे लोग जो स्वस्थ हैं उन्हें अच्छी और चैन की नीद आती है रात को पूरी नीद के बाद सुभा तरो ताजा रहते हैं इससे अच्छा मानसिक संकेत भी माना जा सकता है चोट ठीक ना हो पाना यदि शरीर पर कोई चोट या घाव लगता है और जल्दी ठीक नहीं हो पा रहा तो ये आपकी अच्छी सिहत का संकेत नहीं है यदि घाव चोट जल्दी ठीक हो रहे हैं तो इसका मतलब साफ है कि आपकी इम्यूनिटी अच्छी है और आप पूरी तरह से फिट हैं वजन सही होना अगर आपका वेट कंट्रोल है तो साफ है कि आप कई बिमारियों से दूर हैं शरीर की लंबाई के हिसाप से वजन ठीक है या नहीं ये अच्छी सिहत का संकेत है वजन तेजी से बढ़ गया है तो उसे कंट्रोल कर ले नहीं तो कई गंभीर समस्याइं हो सकती है अच्छा पाचन यदि आपका पाचन सही है तो इसका मतलब आप अंदर से स्वस्थ हैं खाने के बाद पेट फूलना या अच्छी सिहत का अंदाजा सही यूरेन से भी हो सकता है साफ और हलके पीले रंग का यूरेन मतलब है कि आपकी बॉड़ी अच्छी तरह हाइडरेट रहती है यह किड्नी की अच्छी सिहत का संकेत माना जाता है यदि पेशा आप गाड़ा हो रहा है तो अलर्ट हो जाना चाहिए बार-बार बिमार ना पढ़ना अगर आपका इम्यून सिस्टम मस्बूत है तो आप बार-बार बिमार नहीं पढ़ते ये आपकी अच्छी सिहत का भी संकेत है ऐसे लोग जिनकी immunity weak होते हैं वे थोड़े थोड़े दिन में ही बिमार होते रहते हैं ऐसे में सर्दी या कोई संकरामक बिमारी उन्हें बहुत जल्दी पकड़ लेती है अच्छी mental health physical health बहतर है या नहीं ये mental health पर काफी हद तक निर्फर करें यदि आपका किसी काम में मन नहीं लग रहा या फिर मन अशांत है चिड़चिड़ापन घबराहट जैसी परिशानिया हो रही है तो ये अच्छे मांसिक सिहत के संकेत नहीं है इस पर ध्यान देकर आप सिहत को बहतर बना सकते हैं ऐसे रखें खुद को healthy योग और प्रणायाम करें आजकल के व्यस्त लाइफस्टाइल के चलते लोग आलसी हो गए हैं हालांकि वै नियमित योग और प्राणायाम भी नहीं करतें लेकिन आपको बता दें कि रोज योग और प्राणायाम करने से आप मांसिक और शरीरिक रूप से स्वस्थ रहते हैं healthy खाना खाएं अच्छी डाइट आपके शरीर को स्वस्थ रखेगी ऐसे में अपने रुटीन में कुछ ऐसी चीज़े शामिल करें जो आपको healthy रखे हरी सबजियां, फल और साबुत अनाज अपने डाइट में शामिल करें meditation करें आजकल की भागदौर भरी जिंदगी में तनाव से बहुत लोग परिशान है ऐसे में आप रोज meditation करें इससे आपको आराम मिलेगा और एकागरता शक्ती भी बढ़ेगी पूरी नीद लें कहते हैं अच्छी नीद भी व्यक्ति को लंबी उम्र देती है ऐसे में रोज समय पर सोएं और उठें रोज साथ से आप घंटे की नीद ज़रूरी है